परवल की फसल में कीट रोगों का प्रकोप भी देखा जाता है, जिसके बारे में जानते हैं हमारे विशेषज्ञ से।
परवल की खेती में पाँच छः ऐसे कीट हैं जो बहुत ही बुरी तरह से फसल को प्रभावित करते हैं, जिससे उत्पादन और उत्पादकता दोनों प्रभावित होता है। यहाँ तक ये भी हम कह सकते हैं कि जो परवल का उत्पाद है, मार्केट में जाने से पहले ही वो ख़राब होने की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं। ऐसी स्थिति में इनके बारे में विस्तार रूप से जानना बहुत ज़रूरी होता है। परवल में सबसे पहले मैं जब बात करता हूँ, यदि सबसे एक प्रमुख कीट की बात करें तो उसमें फल मक्खी बहुत ही ज़्यादा प्रभावित करता है। फल मक्खी के नियंत्रण के लिए मैनेजमेंट इसका सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसमें फसल में साफ़ सफाई रखना बहुत ज़रूरी है, निराई समय से करना चाहिए। साथ ही साथ फेरोमोन ट्रैप लगा करके फसल को नियंत्रित कर सकते हैं, इन कीड़ों से बचा सकते हैं। फेरोमोन ट्रैप में आप मिथाइलयूजिनॉल का जो इस्तेमाल होता है, आजकल इसका ल्योर ख़ास करके कुकुरबिट्स के लिए, कद्दू वर्गीय सब्जियों के लिए अलग से ल्योर आने लगा है। आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। एक हेक्टेयर में दस फेरोमोन ट्रैप आप लगा करके आप आराम से इस, इसका कंट्रोल कर सकते हैं। यदि आप ट्रेली सिस्टम या बावर सिस्टम में आपने फसल को लगा रखा है तो ऐसे स्थिति में इसका मात्रा कम दो गुना कर देना चाहिए। इससे आप आसानी से इनके पॉपुलेशन को कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा यदि हम दूसरे कीड़ों की बात करें तो इसमें लता बेधक या तना छेदक जिसे कहते हैं, ये बहुत ही महत्वपूर्ण कीट है जो इनके तनाव के हर गांठ पे ये प्रवेश कर जाता है और वहाँ पर से आप देखेंगे छोटा-छोटा गम्स का ढेला बनना शुरू हो जाता है, उसमें से गमोसिस होता है, रस निकलता है और जिसकी वजह से पौधों की बढ़वार प्रभावित होती है और बाद में पत्तियाँ पीली पड़ती हैं, तना भी डाईबैक की स्थिति होती है, ऊपर से एक एक करके सूखना शुरू होता है। ऐसी स्थिति में एसीफेट नाम की दवा आती है जिसका एक दशमलव दो पाँच ग्राम प्रति लीटर पानी में घोल करके इसका छिड़काव करने से इसका प्रभावी नियंत्रण होता है। इसके अलावा आप दूसरी दवा जैसे मीथोमिल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उसका एक ग्राम प्रति लीटर पानी में घोल करके छिड़काव किया जा सकता है। इससे भी बहुत ही प्रभावित इसका नियंत्रण हो सकता है।